हेलो गाइस, मैं हूं सूरज चौहान और आप देख रहे हैं Ncert portal. और आज हम जो टॉपिक ले रहे हैं वो है आपका average velocity and average speed. तो आज हम इस लेक्चर में ये जानेंगे कि जो हमारा वर्ड है average velocity, इसका क्या मीन है, average speed क्या होती है, इसके बारे में हम पूरा इस लेक्चर में जानेंगे। Average speed और average velocity को हम कंटिन्यू करें उससे पहले एक मैं छोटा सा आपको टॉपिक कराना चाहूँगा जो कि है आपका क्या, slope. यदि जो भी मैथ के बंदे हैं यदि उन्होंने पढ़ लिया है कि भाई slope वगैरह क्या होता है किसी भी लाइन में, तो उनके लिए तो कोई मुश्किल नहीं होगा। लेकिन क्या कई बायो के भी बच्चे होंगे जो कि क्या है slope वगैरह के बारे में नहीं जानते, मैथ में ये क्या होता है, कैसे आया है। तो हम इसके बारे में एक छोटा सा आपको चीज़ बता देते हैं भाई ये slope का क्या मीन होता है, slope कैसे आया, क्या होता है। तो ज़रा हम slope के बारे में पढ़ लेते हैं, फिर उसके बाद हम इस लेक्चर को कंटिन्यू करेंगे। तो ज़रा देखिए slope होता क्या है, कैसे आया है। तो गाइस slope जो है आपका क्या होता है उसके बारे में यहाँ पे मैं बता रहा हूँ आपको। तो slope का मतलब यदि मैं एकदम हिंदी में बोलता हूँ तो क्या होता है, एक कोई भी ढलान है ना। जब भी आप देखते हो आपने कहीं पे माउंटेन वगैरह पे आप क्लाइंब करते हो, है ना, तो जब आप माउंटेन पर क्लाइंब कर रहे हो तो, तो वहाँ पे जो ढलान दिखती है आपको एकदम उठी हुई सी, कहीं कहीं पे आपको ऐसे दिखेगी ये कोई ज़्यादा ही उठी दिखेगी, कहीं दूसरा एक माउंटेन रहेगा वहाँ पे जो ढलान रहेगी वो थोड़ी कम रहेगी इस तरीके से, है ना। तो ये जो ढलान आपको दिखती है तो इस चीज़ को बोलते हैं हमारा क्या, slope, है ना। तो यहाँ पे जो आपको ये ढलान दिख रहा है भाई, ये कितना उठा है कितना नीचा है, इस चीज़ को बोला जाता है slope करके। इतना हमें क्लियर हो गया slope क्या होता है। अब यहाँ पे जो slope है वो ग्राफ में हम कैसे देखते हैं, ये slope हमें ग्राफ में कैसे नज़र आता है, या हम बात करते हैं जब भी हमारे पास जो ग्राफ होता है, चाहे हमारा वो स्पीड का ग्राफ हो, एक्सेलरेशन का ग्राफ हो, मतलब कोई भी ग्राफ होता है, तो उसमें slope हम किसको बोलते हैं, वहाँ से slope कैसे रिलेट करता है उसके बारे में समझो। तो भाई जैसे कि हमने कहा आपके पास क्या है, कोई ग्राफ बन के आया इस तरीके से, और उस ग्राफ में यहाँ पे क्या है, डिस्टेंस की बात हो रही है, एक्स करके मैंने बोल दिया, और यहाँ पे जो भी आपको टाइम लग रहा है उसकी बात हो रही है, सिंपल है। अब आपने क्या किया, कोई एक motion कर रही हमारी कार जो कि एक यूनिफॉर्म motion है, तो जब उसने अपना यूनिफॉर्म motion किया तो उसके पास कुछ इस तरह से ग्राफ निकल के आया, बिल्कुल सीधा सा, सिंपल है। अब यहाँ पे हमसे कोई बंदा पूछे कि भाई यहाँ पे बताओ ये जो ग्राफ आपको दिख रहा है यहाँ पे slope कौन है, कौन यहाँ पे slope है, ये slope किसको रिप्रेजेंट कर रहा है। तो slope का मतलब सिंपल सा सुन लो और इस बात को एकदम दिमाग में अपने बिठा के रख लेना, कोई भी कहीं पे कुछ भी बोले सब भूल जाओ, मैं जो बोल रहा हूँ एकदम इंपॉर्टेंट मान के चलो। slope होता क्या है, तो slope क्या होगा, जो भी हमारी ये वाला एक्सिस है, है ना, चाहे वो आपका वाई हो जेड हो, तो उस एक्सिस से हमारी जो ये अभी इस फिलहाल के लिए जो हमारी इधर पे मैं इसको मान लेता हूँ ये मेरी वाई एक्सिस है और ये मेरी एक्स एक्सिस है। तो यहाँ पे इस एक्स एक्सिस से जो ये मेरा ये ग्राफ दिख रहा है, यहाँ पे जो मेरी ग्राफ की लाइन आई है, मैं इसको दूसरे कलर से लिख देता हूँ, जैसे कि ये मेरी रेड लाइन आई है, तो ये जो लाइन है मेरी इस वाले से कितने डिग्री उठी हुई है, चाहे वो आपका कोई डिग्री को मैं यहाँ पे थीटा अज्यूम कर ले रहा हूँ, वो एक हो, दो हो, तीन हो, चार हो, पाँच हो, कोई भी डिग्री हो, तो वो कितनी डिग्री उठी हुई है या झुकी हुई है, इस चीज़ को बोलते हैं slope. अब यहाँ पे आपको जब भी ग्राफ मिलेगा तो ज़रूर नहीं है वो सीधा सीधा मिले, आपको शायद मिल सकता है वो इस तरीके से मिल जाए ग्राफ, कैसा मिल सकता है। तो हम यहाँ पे कैसे देखेंगे कि हमारा ये जो slope हमें मिलेगा, मतलब कि जो इस, इस लाइन में हमें जो slope मिलेगा तो वो कैसे मिलेगा। तो यहाँ पे जो हमें ये लाइन दिखेगी इस तरह से, तो ये आपको कैसे मिल सकती है। आपकी मैथ में अभी आप ऐसी ऐसी चीज़ें पढ़ोगे जहाँ पे जो लाइन आएगी वो डिफरेंट डिफरेंट टाइप में आएगी। तो वहाँ पे हम slope को कैसे निकालते हैं, हमारा slope कैसे वहाँ पे एज्यूम होता है, उस चीज़ को समझो। तो जैसे कि अब हमसे कोई पूछे भाई ये जो लाइन है तो यहाँ पे इसका बताओ slope कितना है, तो यहाँ पे भाई इसका आप एग्जैक्टली slope नहीं बता सकते। आप ऐसे नहीं बोल सकते कि आपकी जो लाइन है वो 30 डिग्री उठी हुई है आपकी एक्स एक्सिस से या 20 डिग्री उठी हुई है, आप ऐसे नहीं बोल सकते हो। अब हम कैसे बोलेंगे इसमें, तो इसके लिए हम क्या कराएंगे, सिंपली हम ये देखेंगे। देखिए ज़रा मैं दूसरा कलर लेता हूँ कि यहाँ तक मेरी जो लाइन आई है यहाँ तक, यहाँ तक कितनी उठी हुई है, तो मैं यहाँ तक के लिए मेजरमेंट करूँगा। फिर मैं आगे फिर यहाँ से एक लाइन इस तरह से खींचूंगा और फिर मैं यहाँ से एक slope बनाऊंगा, फिर मैं देखूंगा कि इस एक्सेस से जो मेरी एक्स एक्सेस है तो फिर इस इंस्टेंट पर कितनी उठी हुई है। तो यहाँ पे क्या होगा, इस तरह के ग्राफ में आपको डिफरेंट डिफरेंट क्या मिलेंगे, स्लोप्स मिलेंगे। लेकिन जब हम बात करते हैं कोई भी यूनिफॉर्म हमें मिलता है, जैसे कि आपको इस तरह से मिल जाए, या फिर बोल सकते हैं आपको इस तरह से मिल जाए, या फिर आपको इस तरह से मिल जाए, तो इनमें अब आपसे कोई पूछे कि भाई बताओ slope क्या है, उसमें slope कितना है, तो उस चीज़ को यदि हमको पता करना हो कितना है और क्या है, तो उसके लिए एक फंडा बना हुआ है। देखिए ज़रा वो क्या फंडा है। तो उसके लिए हमने सिंपल ऐसे मैं बोलूँ कि आपके पास एक यूनिफॉर्म लाइन निकल के आई है, ये सही है। अब यहाँ पे आपको क्या करना है, इसका slope निकालना कितना है। तो slope निकालने के लिए सिंपल फंडा ये है कि यहाँ पे ये जो अब आपका ये इनिशियल पे था, तो यहाँ पे क्या था आपका, मान के चलिए वो आपका था एक्स वन करके, क्लियर है। और जब उसको टाइम लगा था, जब भी हमारा कोई ऑब्जेक्ट था, कोई भी चीज़ मानिए जो किस तरह से motion कर रहा था और उसका ये ग्राफ बन के आ रहा था, तो जब वो अपनी एक्स वन पोजीशन पे था तो उसको जो टाइम लग रहा था वो टी वन लग रहा था, क्लियर है। जब वो यहाँ पे पहुँचा, जो हमारा ऑब्जेक्ट था वो यहाँ पे पहुँचा, तो जब उसको टाइम लगा वो कितना लगा है, टी टू लगा है, क्लियर है। और यहाँ पे जब उसको जब उसने इतना टाइम ले लिया तो उसने जो डिस्टेंस कवर की वो कितनी की है, एक्स टू की है, ये भी क्लियर है। तो यहाँ से हमें एक्स वन एक्स टू ये दो पॉइंट मिल गए, और यहाँ से जो भी इसको टाइम लगा है टी वन टी टू ये मिल गया। अब हमारे पास आता है दिमाग में कि भाई इसमें हम ये कैसे पता करेंगे इसमें slope कितना है, ये जो हमें लाइन दिख रही है इसमें slope कितना है। तो उसके लिए सिंपल ये फंडा बना है। देखिए हमारा ये जो पोर्शन आपको दिख रहा है, मैंने इधर ये लिखा है यहाँ से एक्स वन से लेके ये इतना इतना आपका, इसको मैं सिंपल में बोलूँ इतना इतना, तो क्या मैं यही का ये पोर्शन इधर नहीं उठा सकता हूँ क्या, है ना। बिल्कुल मैं ये के पोर्शन यहाँ भी बना सकता हूँ, मतलब कि जो मैंने यहाँ पे एक्स टू और एक्स वन ये, ये इतनी जो मैंने ली है, ये जो डिस्टेंस ली है तो उतनी ही मैं यहाँ पे बना सकता हूँ। तो मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, वही की वो डिस्टेंस यहाँ पे बना देता हूँ। ये देखिए मैं इधर ये बना दी, क्लियर है आपकी, है ना। तो यहाँ पे मैंने वो आपका जो दिख रहा है वो यहाँ पे बना दिया, ये मेरा T two S S है। तो यहाँ से मैं इस चीज़ को बोल रहा हूँ क्या मेरा एक्स टू इस पोजीशन पर और ये मेरा क्या है एक्स वन है। ये बिल्कुल क्लियर होना चाहिए क्योंकि जो इतनी मैंने डिस्टेंस यहाँ से ली है, इस वाले पूरे पोर्शन से ली है, वही की वो मैंने यहाँ पे शिफ्ट कर दी। क्लियर है यहाँ तक। अब यहाँ पे हमारे दिमाग में आता है slope में कि भाई ये जो लाइन है कितनी उठी हुई है, तो आपको क्या पता करना है उठने के लिए, सिंपल सी चीज़ है, आपको ये डिग्री पता चलनी चाहिए, आपको ये थीटा पता चलना चाहिए। तो ये थीटा मैं कैसे निकालूं, तो थीटा निकालने के लिए आपने जो है पढ़ा है भाई कि हमारे पास क्या है, ये ये आपको क्या दिख रहा है, पूरा पूरा परपेंडिकुलर दिख रहा है, ये पूरा आपको क्या दिख रहा है, बेस दिख रहा है ना। ये आपने जो आपकी क्लास टेंथ की ट्रिग्नोमेट्री में पढ़ा होगा कि ये हमारे पास क्या है, ये बेस है और ये हमारे पास क्या है, परपेंडिकुलर है, है ना। मैं शॉर्ट में लिख देता हूँ परपेंडिकुलर। तो ये आपको याद रखना, ये मेरा क्या है परपेंडिकुलर, ये मेरा बेस, इतना मुझे क्लियर है। फिर मैंने एक और चीज़ पढ़ी है भाई कि क्या पढ़ा है मैंने कि जो मेरा टेन थीटा होता है वो मेरा किसके बराबर होता है, परपेंडिकुलर ओवर बेस के बराबर होता है। इतना मुझे क्लियर है, बहुत बढ़िया। अब मुझे ये कोई पूछे कि भाई बताइए जो आपको ये परपेंडिकुलर है उसकी लंबाई कितनी है, तो मैं लंबाई बताने के लिए क्या करूँगा, सिंपली मैं x two minus x one करूँगा। क्लियर है ये इतना, है ना। तो मैं यहाँ पे क्या लिख देता हूँ, उस परपेंडिकुलर की जगह एक्स टू माइनस का एक्स वन लिख देता हूँ और अपॉन में यहाँ पे मेरा बेस की जगह मैं क्या लिख सकता हूँ, जो मैंने यहाँ पे फंडा लगाया परपेंडिकुलर को निकालने के लिए वही मैं यहाँ पे बेस को निकालने के लिए कर सकता हूँ, मतलब कि टी टू माइनस का टी वन। इतना भी क्लियर है। तो मुझे क्या पता चला कि जो मेरा टेन थीटा निकल के आएगा कि भाई मेरी लाइन कितनी उठी हुई है, कितनी झुकी हुई है, तो वो मैं कैसे पता कर सकता हूँ, यदि मुझे ये पॉइंट जो है यहाँ पे जो लिखे हुए हैं यदि मुझे गिवन हो, यदि मुझे पता हो कि मेरा एक्स टू कितना है, एक्स वन कितना है, टी टू कितना है, टी वन कितना है, तो मैं ये बता सकता हूँ कि जो मेरा ग्राफ बन के आ रहा है इन सभी पॉइंट से, तो वो ग्राफ मेरा कितना उठा हुआ है, कितना झुका हुआ है। अब मान के चलिए कि आपका क्या है, ये जो ग्राफ आपको मैंने इधर बनाया है, अब मैं इसको थोड़ा सा रिमूव कर रहा हूँ और मैं आपको बताता हूँ कि मैं एक और, चलो मैं एक दूसरे ग्राफ लेता हूँ और उसमें बताता हूँ मैं क्या बोल रहा हूँ। जैसे कि मैंने क्या करा, एक और ग्राफ बनाया इस तरीके से, ये देखिए, और उस ग्राफ में जो मेरा जो लाइन बन के आई वो कैसे बन के आई, कुछ इस तरीके से मेरे पास जो ग्राफ में इस तरीके से बन के आया। बहुत बढ़िया। अब यहाँ पे मुझे दिख रहा है कि भाई मेरा जो मैं यहाँ से ग्राफ को लूँगा तो मैं ग्राफ कैसे पता करूँ, तो मेरे लिए तो फिर ये कन्फ्यूज़न हो जाएगी भाई। तो इसके लिए क्या करते हैं, हम इस जो लाइन दिख रही है हम उसको क्या मान लेते हैं कि मेरी ये एक्स एक्सेस के ऊपर ही लाई कर रही है। इतना तो क्लियर है, है ना। मैं सही से बना नहीं पा रहा हूँ, तो मैं क्या मान लूँगा कि मेरे जो ग्राफ आया है वो एक्स एक्सेस के ऊपर ही लाई कर रहा है या फिर एक्स एक्सेस के पैरेलल है। अब यहाँ से जब मैं सर से मेरा जो एंगल था, अभी मैं जो थीटा निकाल रहा था वो इस केस में ऐसे करके मैं थीटा निकाल रहा था, तो इस केस में जो मेरा थीटा है वो कितना हो गया भैया, जीरो हो गया है। क्लियर है।
तो यहाँ पे मैं क्या करूँगा वहाँ पे, तो मेरा जो है टेन थीटा जो मैं निकाल रहा था, तो टेन थीटा इस केस में कितना है मेरा, तो टेन जीरो हो गया। और यहाँ से जो मेरा एक्स टू माइनस का कितना फॉर्मूला था, एक्स वन ओवर का टी टू माइनस का टी वन। अब मेरा जो है ये टेन जीरो आया, तो टेन जीरो मेरा जीरो कब हो सकता है भाई, मेरा जीरो एक ही कंडीशन पर हो सकता है कि जब मेरा ये जो ऊपर जो लिखा हुआ है ये वाली चीज़ वो क्या हो जाए, जीरो हो जाए, है ना। टेन जीरो जब ही आ सकता है जब ऊपर लिखी हुई चीज़ क्या हो जाए, जीरो हो जाए। मतलब कि क्या फंडा है यहाँ पे कि जो मेरा एक्स टू है वो कितना हो जाए, मेरा एक्स वन के बराबर आ जाए, तभी तभी ये कंडीशन ये जो मेरे ऊपर है वो जीरो हो सकती है। तो इससे क्या मेरे निकल के आया है कि जितना यहाँ पे मेरा जो है एक्स टू आया उतना ही मेरा एक्स वन आ गया। तो यहाँ पे जो मेरा ग्राफ बना वो कैसे बन गया, एक्स एक्स के बिल्कुल पैरेलल बन गया। तो मेरा जो slope है यहाँ पे कितना मुझे दिख रहा है भाई, जीरो है। ऐसे ही आपको एक slope मिलेगा, उसमें क्या रहेगी, जो लाइन दिखेगी आपको मैंने यहाँ पे बनाई थी, है ना, जैसे कि आपको एक इस तरह से दिखेगी, तो वहाँ पे जो आपको एक और कंडीशन आएगी वहाँ पे बिल्कुल एक परपेंडिकुलर दिखेगी, तो वहाँ पे मेरा slope मैं क्या बोलूँगा, मेरा परपेंडिकुलर है, समझ रहे हो, है ना। और उसी तरीके से मेरी कहीं पे ऐसे करके आई, तो बस मैं इतना देखूंगा कि ये मेरा कितना एंगल बन रहा है, इतना मुझे एंगल पता चल गया ये, तो मैं बोल दूंगा मेरा slope वो इतना है, इतना नहीं है। ये भाई जो slope होता है हमें वो एक इतनी अच्छी चीज़ बताता है जो कि आप सुन के बिल्कुल भौचक्के हो जाओगे। क्या है भाई कि जो भी आपको ये slope मिलता है, मतलब कि आपको जो भी ग्राफ मिलेगा, चाहे वो आपका ग्राफ, चाहे वो वेलोसिटी का हो, किसी का हो, जैसे आपको ये ग्राफ है और ग्राफ में आपको इस तरह से ये जो लाइन दिखेगी, है ना, मैं रेड से इसको डिनोट करता हूँ, तो जो आपको ग्राफ में ये जो लाइन दिखेगी, है ना, तो ये जो रहेगी आपकी, ये कहीं कोई ना कोई हमें क्या बता रही होगी, ये जो हमारे ये क्या है, हमें ये slope बता रहा होगा। तो ये जो slope हमारे पास निकल के आएगा, ये हमें कोई ना कोई क्या बता रहा होगा, फिजिकल क्वांटिटी को बता रहा होगा। अब यहाँ पे आप सोचोगे ये मुझे फिजिकल क्वांटिटी कैसे बता रहा होगा, तो मैं आपको अभी बुक में बताऊंगा ये मुझे कैसे, कैसे बता रहा है, लेकिन फिर भी मैं आपको बताता हूँ कैसे बता रहा होगा। जैसे कि यहाँ पे आपकी क्या थी, डिस्टेंस हो रही थी कवर, और यहाँ पे हमारा टाइम कवर हो रहा था। और आपको पता है कि जब हमारा क्या है, डिस्टेंस और टाइम का जब हम ग्राफ बनाते हैं तो हमारे पास जो निकल के आती है वो क्या निकल के आती है भैया, वेलोसिटी निकल के आती है। इतना तो आपको क्लियर होगा। कैसे निकल के आता, आपने देखा था कि हम क्या करते थे वहाँ पे, हमारा जो भी डिस्टेंस कवर हो रहा है वो जो भी एक्स है वो जितना भी है उतना कर लेते थे। मतलब कि हम इस तरह से लिखते हैं कि एक्स टू माइनस का एक्स वन ओवर जो भी टाइम लग रहा है वो टी टू माइनस का टी वन, और जो भी यहाँ से निकल के आता था वो हमारे लिए क्या होती थी, वेलोसिटी होती थी। लेकिन अब भी मैंने आपको बताया है कि जो मेरा ये जो फंडा यहाँ पे दिख रही है भाई, वही तो मेरा क्या है, टेन थीटा के बराबर भी है। तो मैं एक सिचुएशन में क्या कह सकता हूँ कि जो मेरी वेलोसिटी है वो मेरे slope के ही बराबर है। मतलब कि जो आपको ये slope मिलेगा वो ही वेलोसिटी को बता रहा होगा, और जो slope आपको मिल रहा है वो ही आपका क्या होगा यहाँ पे, मतलब कि एक दूसरे को ये बता रहे होंगे। यदि वेलोसिटी पता है तो आपको slope भी पता है, और slope पता है तो वेलोसिटी भी पता है। यदि आपको किसी भी कंडीशन में इस तरह से आपको क्या है वेलोसिटी आपको निकालनी है और वेलोसिटी आप किस तरह से निकली, तो यहाँ पे जो आपका वेलोसिटी वाला ये फंडा हमने लगाया वो क्या है, slope का फंडा है। तो यदि आपको क्या पता चल गई, वेलोसिटी पता चल जाएगी, तो वहाँ पे आपको slope भी पता चल जाएगा। अब ये सिर्फ वेलोसिटी के संग नहीं होता, जैसे आप सोच लो कि भाई वेलोसिटी में ये आपका x two minus x one होगा, ऐसा कुछ नहीं है। जो भी चीज़ है, चाहे वो आपका एक्सेलेरेशन हो, चाहे मतलब कि देखो जो भी इन दोनों के डिवाइड करने से हमें रिजल्ट मिलेगा, है ना, इन दोनों चीज़ों के डिवाइड करने से हमें रिजल्ट मिलेगा। जैसे कि अब मैं मान के चलूँ यहाँ पे जो मेरा क्या है वेलोसिटी बढ़ रहा है और यहाँ पे मेरा टाइम बढ़ रहा है, और मैंने क्या देखा है कि मेरा जो वेलोसिटी में चेंज और टाइम में जो चेंज आता है तो उनके प्रोडक्ट से, या मैं बोल सकता हूँ उनके डिवीज़न करने के बाद जो मुझे मिलता है वो मुझे क्या मिलता है, एक्सेलेरेशन मिलता है। तो एक्सेलेरेशन मेरा क्या हो जाएगा उस कंडीशन में, slope के बराबर ही हो जाएगा। जो मुझे slope मिलेगा वो ही मेरा क्या हो जाएगा, एक्सेलेरेशन हो जाएगा। कैसे, जैसे कि आपके मैं बोलूँ कि यहाँ पे आप जब थे तो आपकी जो थी कितनी वेलोसिटी थी, वी वन थी, और यहाँ पे जब आप पहुँच गए तो आपकी वेलोसिटी कितनी आ गई, वी टू आ गई, है ना। और जहाँ पे आप यहाँ पे थे तो आपका जो भी टाइम था वो टी वन था, और यहाँ पे जब आप पहुँचे तो आपका टाइम टी टू हो गया। तो यहाँ से जब आप क्या कराओगे, यहाँ से आप निकालोगे कि भाई आपने सिंपली आप कैसे कराओगे, वी टू माइनस का वी वन ओवर आप क्या कराओगे, टी टू माइनस का टी वन, यही करोगे। तो यहाँ पे जो आपका V two minus V one है और T two minus T one है, तो ये जो चीज़ देगी आपको वो दे गई एसेलेशन, है ना। एसेलेशन मैंने थोड़ा बोल दिया तो इसको, तो एसेलेशन दे देगा ये। अब यहाँ पे जो आपको एसेलेशन मिल रहा है तो वो ही क्या हो जाएगा उसका, यहाँ से मैं सिंपल भाषा में बोलूँ तो यहाँ से आपको टेन थीटा भी मिलेगा, और यहाँ से जो आपको ये ग्राफ में ये लाइन मिलेगी तो वहाँ से आपको ये भी पता चल जाएगा कि उसमें जो है slope कितना हुआ है। और ये जो slope चीज़ है वो आपकी अभी आपने क्या है मैथ में इसको थोड़ा पढ़ा नहीं है, इसलिए आपको ये लग रहा होगा ये क्या है, इससे हम तो डायरेक्ट ही देख पा रहे हैं कि भाई वो जो लाइन कितनी उठी कितनी ना भी है, लेकिन ये इसका जो एक्चुअल एप्लीकेशन नहीं है। जब आप क्या करोगे, बड़े बड़े जो है आप क्या कराओगे मैथमेटिकल जो कैलकुलेशन करोगे तो उसमें हम सिर्फ slope को देख के ही बता देते हैं कि हमारा वो जो है ग्राफ कैसा बन रहा होगा। आपसे किसी ने बोल दिया कि भाई मेरा जो है एक ग्राफ, ग्राफ है और ग्राफ में जो मेरा slope बन रहा है उस लाइन का, वो slope मेरा 90 डिग्री बन रहा है, है ना। आपसे क्या बोल दिया कि मेरा जो slope है वो 90 डिग्री बन रहा है, तो आप वहीं पर ये बोल दोगे खट से कि यदि मेरा जो slope, यदि मेरे जो टेन थीटा की वैल्यू जो आई है वो यदि 90 डिग्री आई है, तो सिंपली आप बोल दोगे कि मेरा जो slope हो या जो मेरा ग्राफ होगा तो वो मेरा ग्राफ कुछ इस तरीके से होगा, मतलब कि वहाँ पे एक्स एक्स के परपेंडिकुलर में वो हमारा फिजिकल क्वांटिटी निकल रही होगी। ये चीज़ हमें बताता slope. ये तो एकदम क्या है कॉमन से एग्जांपल है slope के बारे में, लेकिन slope के बारे में आप विस्तृत पढ़ोगे आपकी क्लास ट्वेल्थ में भी और इलेवेंथ में भी, तो इसलिए थोड़ा सा इस पर क्या करना, ज़्यादा फोकस करना slope वाले पोर्शन पर। मैं इतना टाइम इसलिए ले रहा हूँ क्योंकि slope जो है आपका एक basic चीज़ है, और अभी आप जो है अभी क्या हम जो भी पढ़ाने वाले हैं उसमें slope बहुत इंपॉर्टेंट भूमिका अदा करेगा। और slope से ही रिलेटेड आपको मैं डिफ्रेंसिएशन ही बताऊँगा कि ये slope जो है डिफरेंशिएशन से कैसे जुड़ा हुआ है। हम किसी भी चीज़ का डिफरेंशिएशन करके slope कैसे बताते हैं और slope से डिफरेंशिएशन कैसे बताते हैं, सारी बातें एक दूसरे से इंटरलिंक है और मैं आपको अभी बताने वाला हूँ कि कैसे हैं। तो slope के बारे में आपको क्लियर हो गया होगा फंडा। slope हमारे लिए क्या होता है, तो slope मतलब क्या कि हमारा जो भी ग्राफ हमें मिल रहा है तो उसमें जो ग्राफ हमें जो लाइन मिल रही है तो भाई वो कितनी उठी हुई है, कितनी झुकी हुई है, क्या परपेंडिकुलर है, पैरेलल है, तो वो हमें slope बताता है। slope को निकालने के लिए जो हमारा फॉर्मूला है वो ये है, मैंने यहाँ पे लिख भी दिया tan theta equal to x two minus का x one, T two minus का टी वन। क्लियर है इतना slope के बारे में। अब हम बढ़ते हैं कि आपकी बुक में जो है आपको average velocity के बारे में क्या बताया गया है, जरा उसको पढ़ते हैं और समझते हैं। तो यहाँ पे आपके लिए जरा देखते हैं उसको। तो गाइस यहाँ पे लिखा है देखिए कि जब हमारा क्या है एक ऑब्जेक्ट एक motion में रहता है तो उसकी क्या होती पोजीशन में चेंज आता है, किसके संग, समय के संग आता है, ये तो हमने पढ़ा है। लेकिन आगे बोल रहा है कि but how fast is the position changing with time and in what direction. लेकिन ये तो हम समझ रहे हैं कि हमारा कोई भी ऑब्जेक्ट अपनी पोजीशन को चेंज कर रहा है, उसमें motion आ रहा है, लेकिन motion जो है वो हो रहा है तो वो कितना तेज हो रहा है या किस डायरेक्शन में हो रहा है, ये जानना भी हमारे लिए बहुत ज़रूरी है। और ये कैसे पता करें तो उसके लिए देखिए नीचे बताया गया है इन्होंने कि टू डिस्क्राइब दिस, इस चीज़ को समझने के लिए भाई हमारा motion जो है वो कितना तेज़ हो रहा है और किस डायरेक्शन में हो रहा है, तो इसके लिए हम एक क्वांटिटी को जो है क्या करते हैं, एक बनाते हैं या फिर इसको फाइंड करते हैं, जो कि जिसका नाम क्या है आपका average velocity करके इसका नाम है। क्लियर है इतना? आगे देखिए average velocity जो होती है वो इस तरह से डिफाइन है कि as the change in position, ये जो डिस्प्लेसमेंट है जिसे हम डेल्टा एक्स करके बोलेंगे, जो कि डिवाइडेड होगी बाय द टाइम इंटरवल जिसे हम डेल्टा टी करके बोलेंगे, in which the displacement occur. अब यहाँ पे दो चीज़ आपके लिए समझनी बहुत ज़रूरी है। पहली तो ये कि यहाँ पे जो डेल्टा का क्या मीन है, और दूसरी ये कि यहाँ पे हम ये माइनस वगैरह क्यों कर रहे हैं। जैसे कि आपको यहाँ पे दिख रहा होगा x two minus x one और T two minus T one, ये हम किस लिए कर रहे हैं, ये दोनों चीज़ें आपके लिए जानना जरूरी है। तो पहले तो हम यही देखते हैं कि भैया यहाँ पे एक्स टू माइनस का एक्स वन इन्होंने क्यों किया है और टी टू माइनस का टी वन इन्होंने क्यों किया है। तो उसके लिए जैसे कि मैं आपको क्या कर रहा हूँ, यहाँ पे ग्राफ को बताऊँ तो आपको ग्राफ में क्या है, देखो ये ग्राफ आपको दिया है, ग्राफ में इस तरह से ये लाइन आपको दिख रही होगी, इस तरीके से गई है। अब आपसे कोई ये पूछे, कोई बंदा आके कि भाई बताइए इस ग्राफ को देख के कि हमारा कोई भी ऑब्जेक्ट जब यहाँ पे पी वन से लेके पी टू पोजीशन पे था तो बताओ वहाँ पे उसकी क्या स्पीड रही होगी या क्या उसकी वेलोसिटी रही होगी, तो आप कैसे बताओगे। तो सिंपल सा क्या तरीका है, मैं पहले तो ये देखूँगा कि भाई जब वो मेरा पी वन से लेके पी टू गया तो उसने टोटल डिस्टेंस कैसे कवर, कितना कवर किया है, और डिस्टेंस कवर जो भी किया उसने तो वो कैसे निकलेगी। सिंपल सा तरीका है, जब वो अपना क्या था एक टी पॉइंट पे था तो उस टी को मैं क्या मान लूँगा आपका एक्स वन, माफ़ करिएगा ये टेन था, मैंने टी बोल दिया। तो जब वो अपना टेन ये जो दिख रहा है उस पॉइंट पे था तो उसको मैं मानूँगा क्या है मेरा वो एक्स वन है, इतना क्लियर है। और जो मेरा यहाँ पे जो सत्ताईस पॉइंट चार लिखा है वो मेरा क्या है एक्स टू है, तो ये मेरा एक्स वन हो गया, ये मेरा एक्स टू हो गया। अब मुझे इन दोनों के क्या चाहिए, बीच का इंटरवल चाहिए। क्या चाहिए मुझे इन दोनों के बीच का इंटरवल चाहिए। और इंटरवल से मुझे क्या पता चलेगा ये मेरी पूरी डिस्टेंस कितनी है या मेरी जो डिस्प्लेसमेंट है वो कितनी है। तो उसके लिए क्या कराऊंगा मैं, सिंपली एक्स टू माइनस का एक्स वन करा दूंगा, जिससे कि मुझे इन दोनों के बीच का इंटरवल फाइंड हो जाएगा। मतलब कि मैं 27.4 माइनस का आपका 10 कर दूंगा, जो कि मिलेगा मुझे कितना, 17.4। तो यहाँ पे जो मेरा 17.4 आएगा वो मुझे क्या बताएगा, ये मुझे डिस्टेंस या फिर मैं बोल सकता हूँ मुझे डिस्प्लेसमेंट बताएगा उस ऑब्जेक्ट की। तो इतना मेरे लिए क्लियर है। वहीं पे फिर मैं यहाँ पे देखूंगा ये मेरे लिए क्या हो जाएगा, टी वन हो जाएगा, ये मेरे लिए क्या हो जाएगा, टी टू हो जाएगा। और इन बीच का जो मुझे मिलेगा वो क्या मिलेगा, इंटरवल मिलेगा। और इस केस में जो मुझे इंटरवल मिल रहा है वो क्या मिल रहा है, टाइम का इंटरवल मिल रहा है कि उस जब वो इतना इतना उसने डिस्टेंस कवर किया है तो उस पॉइंट पर जो है उसको टाइम कितना लगा। तो यहाँ से मैं कैसे निकालूंगा इसको, तो इसका मैं बीच का निकालने के लिए सिंपली मैं टी टू माइनस का टी वन करूँगा। और इस केस में जो मेरा टी टू है वो सेवन है और यहाँ पर टी वन है मेरा फाइव, और तो मुझे क्या निकल के आ गया है, दो जो है सेकंड करके निकल के आ जाएगा। तो ये कन, ये जो है तरीका होता है कोई भी क्या करना, एक कैलकुलेशन को करने का। यहाँ से इसलिए इन्होंने ऊपर जो है आपका एक्स टू माइनस का एक्स वन लिखा है। अब देखिए जरा एक और चीज़, यहाँ पे जो हम इस तरह से लिखते हैं आपका एक्स टू और माइनस का x one, T two minus का टी वन, तो इसको लिखना क्या हो जाता है हमारे लिए फिजिक्स में बहुत लेंदी हो जाता है। बार बार हम X two minus X one, T two minus T one ऐसे करके नहीं बोलेंगे, ऐसे करके नहीं लिखेंगे। तो साइंटिस्टों ने क्या किया, इसका एक शॉर्ट, शॉर्ट तरीका निकाला। उन्होंने कहा कि भाई हम जो है X two minus X one ऐसे बार बार करके नहीं बोलेंगे, सिंपली वहाँ पे हम इस तरह से डेल्टा लगा देंगे और यहाँ पे एक्स लगा देंगे। मतलब हम ये बता देंगे कि उसमें जो भी चेंज आ रहा है, उसमें जो भी इंटरवल है, तो उसको निकालने के लिए हम सिंपली क्या कराएंगे, इस तरह से उसको डिनोट करने के लिए डेल्टा एक्स करके लिखेंगे। उसी तरीके से इसको T two minus T one को पूरा का पूरा क्या लिख सकते हैं हम, डेल्टा टी करके लिख सकते हैं। तो ये आपके दिमाग में क्लियर होना चाहिए कि हमने यहाँ पर डेल्टा वगैरह कैसे लाए। डेल्टा क्या मतलब, क्या, क्या मतलब होता है डेल्टा का, तो डेल्टा का मतलब होता है चेंज। किसी भी चीज़ में कितना चेंज आ रहा है तो उसको हम डेल्टा से डिनोट करते हैं। इतना आपके लिए क्लियर हो गया होगा। आगे देखिए जरा, यहाँ पे जो लिखा है इन्होंने कि वेयर जो आपका एक्स टू है और एक्स वन है वो क्या है, पोजीशन है उस ऑब्जेक्ट की जो मैंने अभी आपको बताई है। और उसी तरीके से जो आपका टी टू है और टी वन है वो क्या है आपके टाइम है जो कि मैंने आपको अभी बताया है। अब जो है हमारा टी टू है एक्स टू पोजीशन के लिए और टी वन जो टाइम लग रहा है वो मुझे एक्स वन पोजीशन के लिए लग रहा है। बोल रहे हैं हर जो बार आपको दिखेगा यहाँ पे, जो आपकी वी के ऊपर ये बार दिख रहा है, यहाँ पे ये जो बार है ये वाला, अब इस बार का मतलब क्या होता है, तो जो बार यहाँ पे दिखेगा तो उसका मतलब है कि bar over the symbol for velocity is a standard notation use to indicate the average quantity. मतलब कि जब भी आपको दुनिया में कोई भी एक एवरेज चीज़ को बतानी हो, मतलब चाहे वो average velocity हो चाहे वो आप average speed हो, तो कोई भी एवरेज को बताने के लिए हम उसके ऊपर क्या लगा देते हैं, इस तरीके से एक बार का साइन लगा देते हैं। इससे हमें दिमाग में क्या रहता है कि हमने वहाँ पर उसके एवरेज की बात करी है। इतना क्लियर है आपके लिए। और आगे देखिए, बोल रहे हैं जो ऐसा यूनिट होती हैं आपकी, वेलोसिटी की, वो आपकी मीटर प्रति सेकंड है। याद रखना क्या होती है, मीटर प्रति सेकंड, या जिसको लिखने का क्या तरीका और है, मीटर सेकंड इनवर्स करके भी लिख सकते हैं। इसकी डायमेंशन वगैरह आपको जो है अपेंडिक्स में मिल जाएगी, तो आप पीछे में आप किसकी सारी जो भी डायमेंशन हैं भाई वेलोसिटी की, average velocity की, वो आप पीछे देख लीजिएगा, वहाँ पे आपको मिल जाएगी, है ना। बाकी हम डायमेंशन आपको नहीं बता रहे हैं भाई, ऐसे मतलब क्या होता है, कई आप लेक्चर देखते हो तो वो क्या करते हैं, हर एक क्वांटिटी का आपको डायमेंशन निकाल निकाल के बताते हैं। जैसे आपको वेलोसिटी पढ़ाएंगे तो वेलोसिटी का डायमेंशन निकाल देंगे, तो वो निकालने में क्या होगा, टाइम खर्च हो जाएगा फालतू का। आप चाहो तो सिंपली आपकी जो अपेंडिक्स है, मतलब जो पीछे आपको बुक में कोई चार्ट वगैरह दिए हैं, वहाँ पर जाके इसकी डायमेंशन देख लेना। तो यहाँ पे क्या लिखा, जो एसआई यूनिट होती है वेलोसिटी की, तो वो क्या होती है आपकी मीटर प्रति सेकंड होती है, जिसको इस तरह से लिखा जाता है। लेकिन याद रखना, क्या याद रखना है, जो वेलोसिटी की एसआई यूनिट आपकी मीटर प्रति सेकंड होती है, लेकिन फिर भी हम जो है आमतौर पर हमारे डेली एवरीडे एप्लीकेशन में किलोमीटर प्रति घंटा यूज़ करते हैं। चाहे आपकी बाइक हो, चाहे आपकी कोई भी एक कार हो, तो उसमें आप देखोगे तो आपका किलोमीटर प्रति घंटा दिखेगा, ना कि मीटर प्रति सेकंड दिखेगा। मीटर प्रति सेकंड भी करेंगे यूज़, लेकिन वो क्या है छोटे छोटे पैमाने पे यूज़ होगी, लेकिन आमतौर पर हमारे एवरीडे यूज़ में हम किलोमीटर प्रति घंटा यूज़ करते हैं। इतना क्लियर है आपके लिए। आगे देखिए, बोल रहे हैं लाइक डिस्प्लेसमेंट, मतलब डिस्प्लेसमेंट की तरह ही जो average velocity है वो एक वेक्टर क्वांटिटी है। वेक्टर क्वांटिटी मतलब मैंने आपको बता चुका हूँ, फिर से मैं रिवाइज नहीं कराऊंगा, कोई मतलब नहीं है। क्या होती है आप जानते हो वेक्टर क्वांटिटी, जिसके बाद डायरेक्शन और मैग्नीट्यूड दोनों होता है। तो जिस तरह से डिस्प्लेसमेंट के पास क्या है डायरेक्शन मैग्नीट्यूड है, उसी तरह से एक्स, जो average velocity उसके पास भी डायरेक्शन और मैग्नीट्यूड दोनों, इसलिए एक वेक्टर क्वांटिटी है। बट एज एक्सप्लेन अर्लियर, हमने जैसा कि एक्सप्लेन किया है पहले ही कि फॉर motion जब भी हम स्ट्रेट लाइन में बात करेंगे तो हम जो है डायरेक्शनल एस्पेक्ट को, जो कि एक वेक्टर का है, उसको हम यहाँ पे क्या कराएंगे, एक पॉजिटिव और नेगेटिव साइन के से ही डिनोट करेंगे, और यहाँ पे हमें वेक्टर नोटेशन की ज़रूरत नहीं होगी इस चैप्टर में। क्या बोला है यहाँ पे कि हमें इस चैप्टर में वेक्टर के बारे में इतना ध्यान में रखना की ज़रूरत नहीं है। सिंपली वहाँ पे हम इतना देखेंगे कि हमें पॉजिटिव नेगेटिव से मतलब होगा और कुछ नहीं। मतलब ये है कि कोई भी हमारी बॉडी है, है ना, कोई एक बॉडी है तो वो हमारी पॉजिटिव डायरेक्शन में कितना गई, नेगेटिव डायरेक्शन में कितना गई, बस इतना देखेंगे हम। ये नहीं देखेंगे वेक्टर ले वो कितना क्या गई है, ये हम वेक्टर की बात वहाँ पे नहीं करेंगे। इतना आपके लिए क्लियर हो गया होगा। इस ग्राफ को मैंने आपको बता ही चुका हूँ, अभी इसका भी एक और यूज़ आएगा, अभी और देखते हैं आपके लिए और क्या-क्या लिखा हुआ है। अब लिखा भाई कि consider the motion of a car in a figure, जो कि 3.3 में आपको दिखा गया, दिखा गया है, मतलब दिखाया है फिगर पॉइंट थ्री पॉइंट थ्री में। तो ये देखिए फिगर 3.3 आपका ये रहा है ना, ये नहीं है, ये आपका पीछे था ये वाला, हाँ।
तो यहाँ पे आपको देख रहा है कि हमारी कार ने जब भी एक motion किया है तो उस motion को ध्यान में रखते हुए, उसकी जो भी डिस्प्लेसमेंट को ध्यान में रखते हुए, उसके जो भी टाइम लग रहा है उसको ध्यान में रखते हुए जो हमारे पास ग्राफ निकल गया है वो कुछ तरीके से निकल के आया है। इतना क्लियर है। फिर आगे बोल रहा है हमसे कि कंसीडर कर लो जो कि motion हो रहा है एक कार का, जो कि फिगर आपको 3.3 में दिख रहा है, तो वहाँ पे जो पोर्शन ऑफ द, जो है आपका क्या है, portion of the X T graph between जो है T equal to zero second से लेके T equal to eight second तक blown up and shown in a figure 3.4 में बताया गया। मतलब कि हमने क्या करा, इस जो ग्राफ आपको दिख रहा है ये 3.3, तो उसमें से हमने क्या करा, जीरो से लेके हमने जो है आठ सेकंड तक का क्या करा, इतना जो है ग्राफ को यहाँ पे हमने क्या करा, फिगर 3.4 में ले लिया और वहाँ पे हमने थोड़ा इसमें क्या करा, इसमें डिटेल में गए। देखिए जरा कैसे, तो यहाँ पे हमने क्या, क्या करा है, जीरो से लेके आपका ये एट सेकंड तक का ग्राफ हमने वहाँ से लिया और उसको हमने इस तरह से यहाँ पे पूरा डिटेल में बता दिया कि मतलब वहाँ पे भैया आपका जीरो से लेके एट सेकंड के बीच में कितना कितना डिस्टेंस उसने ट्रेवल किया ऑब्जेक्ट ने, वो यहाँ पे इन्होंने डिनोट कर दी। फिर आगे देखिए क्या बोल रहे हैं यहाँ से हमको, as seen from the plot, जो कि आपने प्लॉट देखा है तो वहाँ पे हमें क्या दिख रहा है, जो average velocity है उस कार की बिटवीन जो है टाइम इक्वल टू फाइव सेकंड से लेके टाइम जो कि हमारा, अ, जो है कितना से-, सेवन सेकंड है, तो वहाँ पे आपको क्या मिलेगी average velocity, velocity सिंपल सी क्या मिलेगी आपको X two minus X one T two minus T one करके मिलेगी, जो मैंने आपको अभी बताया भी था कैसे। तो सिंपली वहाँ से जब इसको कराएँगे हम तो उतनी हमें मिलेगी जो कि है एट पॉइंट सेवन मीटर प्रति सेकंड करके। क्लियर है। आगे देखिए बोल रहे हैं कि ज्योमेट्रिकली, मतलब जब भी हम क्या करते हैं ये सब ज्योमेट्रिकली का मतलब होता है जो आपकी ये इस तरीके से ग्राफ वगैरह की बात करें तो वो सब होता है हमारा क्या ज्योमेट्रिकली। तो बोल रहे हैं ज्योमेट्रिकली हम बात करें तो दिस इज द क्या हमारा एक slope है, है ना। अभी मैंने slope का जब एक बेसिक लेक्चर लिया था, मतलब जब मैं slope के बारे में बता रहा था, मैंने आपको क्या बताया था कि slope को हम वेलोसिटी से रिलेट करते हैं। तो बोल रहा है जो slope हमें मिल रहा है, जो वेलोसिटी मिल रहा है वो एक तरीके से slope है ऑफ स्ट्रेट लाइन जो कि है पी टू, पी वन से लेके P two connecting the initial position P one to जो है final position P two shown in figure three point four. मतलब कि यहाँ पे जो आपको ये डॉट डॉट करके लाइन दिख रही है इस तरीके से, तो ये जो हमारे पास क्या निकल के आया है, ये हमारा जो निकल के आया आपके लिए वो क्या है, slope है। और यही जो हमारा निकल के आया वो हमारी क्या है, एक दूसरे कंडीशन में वेलोसिटी भी है। तो यहाँ पे हमारा ये slope और वेलोसिटी एक ही चीज़ है, ये आप दिमाग में रख लीजिए। तो ये हमें याद रखना, जो हमें डॉट डॉट करके दिख रहा है वो क्या है, वेलोसिटी है उसकी। और यहाँ से लेके ये इस पॉइंट तक पे जो उसके लाइन का जो slope आया वो कितना आया यहाँ आपको दिख रहा होगा, इस तरीके से डॉट डॉट लाइन आई है। आगे देखिए जरा भाई क्या बोला गया और आपको फिर बोल रहे हैं कि जो average velocity है आपकी कैन बी पॉजिटिव और negative depending upon the sign of the displacement. Simple सी चीज़ है भाई, जो हमारी average velocity हो सकती होती है वो पॉजिटिव भी हो सकती है नेगेटिव भी हो सकती है, डिपेंड करेगी कि जो उसने डिस्प्लेसमेंट है उस ऑब्जेक्ट में वो किस डायरेक्शन में किया है। भाई वो जो ऑब्जेक्ट है आपका वो पॉजिटिव कितना गया है, वो नेगेटिव कितना गया है, है ना, इन सभी पे डिपेंड होकर वो उसकी जो भी वेलोसिटी आएगी वो नेगेटिव पॉजिटिव आएगी। मान के चलिए उसने जो पॉजिटिव गया वो कितना आपका तीन मीटर और नेगेटिव चला गया वो चार मीटर, तो इस केस में कितना आएगा वो उसका जो भी डिस्प्लेसमेंट है वो नेगेटिव का बना आएगा। और जब आप नेगेटिव में वर्क करोगे तो आपको पता चल जाएगा कि जिसकी वेलोसिटी आएगी वो नेगेटिव की आपकी कुछ आ जाएगी। क्लियर है इतना? आगे देखिए, बोल रहे हैं इट इज़ जीरो, बोल रहे हैं कि ये जीरो भी हो सकता है जब डिस्प्लेसमेंट जीरो हो। सिंपल चीज़ है, मतलब कि जो हमारा X two minus X one आ रहा है यदि जीरो हो जाए तो क्लियर सी बात है वेलोसिटी भी जीरो होगी। आगे बोला जा रहा है फिगर थ्री पॉइंट फाइव में आपको दिखेगा, ये शो भी किया हुआ है कि जो एक्स टी ग्राफ्स हैं आपके फोर एन ऑब्जेक्ट के लिए जब भी मूविंग करता है किसमें एक पॉजिटिव वेलोसिटी से, तो आपको फिगर थ्री पॉइंट फाइव का ए बताता है। मतलब कि कोई भी जब हमारा क्या है ऑब्जेक्ट एक पॉजिटिव डायरेक्शन में जब मूव करता है तो जो हमें ग्राफ मिलता है वो कुछ इस तरीके से मिलता है आपको ऐसा करके, है ना। ये क्लियर है आपके लिए। और जब वो क्या करेगा नेगेटिव में मूव करेगा तो जो आपको ग्राफ मिलेगा वो इस तरीके से मिलेगा, नीचे झुका हुआ, या बोल सकते हैं उसका जो slope रहेगा वो नीचे झुका हुआ मिलेगा और पॉजिटिव में slope उसका उठा हुआ मिलेगा। इतना क्लियर है। फिर बोला जा रहा है कि मूविंग विथ नेगेटिव वेलोसिटी आपको ये कितनी क्लियर है। और जब वो रेस्ट पे रहेगा, मतलब जब motion ही ना कर रहा होगा, तो उस केस में आपको इस तरह का ग्राफ मिलेगा। अब कईयों के दिमाग में ये आता है कि उनको इस तरह का ग्राफ क्यों मिल रहा है, उनको ऐसा ग्राफ क्यों नहीं मिलता है, वहाँ पर ऐसा ही कुछ रुका हुआ रहा है, मतलब कुछ ग्राफ ही ना मिले जीरो में। देखिए भाई, जब वो रेस्ट पे होता है कोई भी ऑब्जेक्ट तो वहाँ पे हमारा जो टाइम है वो तो निरंतर बढ़ रहा है, लेकिन उस ऑब्जेक्ट ने क्या करा है, एक जो है मिनिमम उसमें क्या कितना, कितना पहुँच गया, वो 40 मीटर पहुँच गया, और 40 मीटर पहुँचने के बाद वहाँ पे वो 40 मीटर पे ही खड़ा रहा, खड़ा रहा। तो भाई खड़े रहने पर जो है उसका जो एक्स की वैल्यू है वो तो नहीं बढ़ेगी, लेकिन टाइम तो निरंतर बढ़ रहा है, इसलिए उसको जो ग्राफ मिलेगा वो उस तरीके से मिलेगा आगे बढ़ता हुआ, मतलब कि वहाँ पर उसको एक सेकंड, दो सेकंड, तीन सेकंड इस तरह से बीतते जाएँगे। इतना आपके लिए क्लियर रखना है। ये ग्राफ जो है सभी को थोड़ा सा कंफ्यूज कर देता है कि ऐसा ही क्यों, तो ऐसा इसलिए है क्योंकि टाइम निरंतर बढ़ रहा है। आगे देखिए क्या लिखा भाई, जो average velocity होती है उसको डिफाइन जो किया गया है अबव, जो ऊपर किया गया है, involves only the displacement of object. We have seen earlier that the magnitude of displacement may be different from the actual path length. आपको ये तो बिल्कुल मैंने आपको जब पहले ही लेक्चर में बताया था कि जो डिस्प्लेसमेंट होती है आपकी वो एक्चुअल पाथ लेंथ से डिफर आती है, चाहे हो सकता है उसके बराबर आए या हो सकता है उससे कम आए, लेकिन जो है क्या होती है थोड़ी बहुत डिफर उसमें आता ही आता है जो भी पाथ लेंथ है उससे। और to describe the rate of motion over the actual path, यदि हमें क्या करना हो एक पूरी एक्चुअल पाथ को लेना हो कि उस ऑब्जेक्ट ने कितना जो है motion किया है, तो उसके लिए जो हम एक अनदर क्वांटिटी को इंट्रोड्यूस करते हैं जिसका नाम है average speed. तो average velocity क्या होती है, जो कि हमें डिस्प्लेसमेंट बताती है उस ऑब्जेक्ट ने कितना क्या किया है, लेकिन एवरेज जो वेलोसिटी, एवरेज जो स्पीड है वो बताती है उसने एक्चुअल पाथ कितना कवर किया है। मतलब जैसे कि यहाँ से, मतलब जैसे मैं सिंपल भाषा में बोलता हूँ कि उसने जो है ऐसे ऐसे करके कितना जो है पाथ कवर कर ली, इस पॉइंट से लेके इस पॉइंट आने में, तो वो हम पूरी पाथ को कैलकुलेट कर लेंगे और उस पाथ से लेके इस यहाँ इस पॉइंट तक आने में उसको कितना जो है टाइम लगा तो उसको कैलकुलेट कर लेंगे, तो हमें क्या मिल जाएगा, average speed मिल जाएगा। average velocity क्या होती है कि भाई उसको जो है यहाँ से यहाँ आने में कितना जो है क्या हुआ है, उसने डिस्टेंस कवर की, तो यहाँ से हम वो देखेंगे और सिंपली जो भी टाइम लगा होगा वो देख लेंगे। तो यहाँ से एक और बात आपको मैं क्लियर ये करना चाह रहा हूँ कि भाई जैसे उसको क्या होता है यहाँ से यहाँ आने में, ये बात कईयों को अभी ना पता हो, मैं बता देता हूँ। जैसे कि उसको क्या है यहाँ से यहाँ आने में उसको जो भी टाइम लगा वो कितना लगा, एट सेकेंड लगे, और जो भी इसने पाथ कवर की मान के चलिए उसने की कितनी आपकी बीस मीटर कवर की, क्लियर है इतना। तो उसने जो है बीस मीटर कवर किया, यहाँ से वो आई से आया और एफ पे पहुँचा तो उसने बीस मीटर कवर किया और आठ सेकंड उसको लगे, इतना सुन लिया आपने। लेकिन जब उससे हम ये पूछें कि उसने जो इनिशियल से वो जो है फाइनल जब पहुँचा तो उसको जो है कितना डिस्प्लेसमेंट किया, तो डिस्प्लेसमेंट हम कैसे बोलेंगे कि वो ऐसे करके कितना आया और ऐसे करके कितना आया, तो मान के चलिए वो इतना आया भाई आपका पाँच मीटर करके, क्लियर है। लेकिन सुनो ध्यान से, अब आपके दिमाग में ये आएगा कि भाई जब उसने ये पाँच मीटर चला तो आप ये सोचने लगोगे कि उसको टाइम भी तो कम लग रहा होगा, लेकिन भैया वहाँ पे हम जो टाइम हमें एक एक्चुअल पाथ को कवर करने में लगा है उस टाइम को एज it is रखते हैं, चाहे हम क्या करें डिस्प्लेसमेंट की बात है क्यों ना कर रहे हों। मतलब कि हम क्या करेंगे जब स्पीड निकालेंगे तो स्पीड के लिए हम क्या करेंगे, सिंपली हमारा जो बीस है ओवर आठ कर देंगे, क्लियर है, जो भी आएगा वो हमें स्पीड दे देगा। लेकिन हम जब वेलोसिटी की बात करेंगे तो वेलोसिटी में हम क्या कराएँगे, यहाँ से पाँच मीटर लिखेंगे हमारा, और यहाँ से जो टाइम रहेगा वो एट जो है हमारा जो सेकंड है उतना ही लेंगे। आप ये मत सोच लेना कि पाँच मीटर उसने कवर किया तो उसको टाइम भी कम लग रहा होगा, ऐसा नहीं होता है। जब हम इसमें वेलोसिटी की बात करते हैं उसमें जो टाइम हमें एक एक्चुअल पाथ को कवर करने में लग रहा है वही टाइम को हम लेते हैं जब हम डिस्प्लेसमेंट को लिख रहे हो। ये कोई भी क्लियर नहीं करने वाला आपको ये डाउट क्या है कि स्पीड के लिए हम वही टाइम लेते हैं जो कि हम वेलोसिटी के लिए ले रहे हैं, टाइम में कोई भी डिफरेंस नहीं आता, बाकी हमारी जो एक्चुअल पाथ है उसमें डिफरेंस आ सकता है। इतना क्लियर हो गया होगा आपके लिए। आगे देखिए बोल रहे हैं जो average speed होती है उसको डिफाइन जो किया गया वो ऐसे कि हम लेते हैं हमारा क्या जो भी टोटल पाथ है उसको, ये जो पाथ लेंथ है उसको, एंड जो कि ट्रेवल कर दे, जो भी उसको क्या कर रहा है वो ट्रेवल कर रहा है उसको डिवाइड कर देते हैं जो कि उसको टोटल टाइम लग रहा है उससे, है ना, ड्यूरिंग द motion. तो सिंपल चीज़ है जो आप वेलोसिटी में करते आ रहे थे वो यहाँ पे करना है आपको कि average speed कैसे लिखाएगा, total path length over total time period या टाइम इंटरवल, है ना। आगे देखिए भाई average speed जो होती है ऑब्वियस सी बात है उसका भी जो सेम यूनिट ही होगा स्पीड की तरह, मतलब मीटर पर सेकंड ही होगा ऐसा यूनिट जो कि वेलोसिटी का था। But it is does not tell us in what direction object is moving, लेकिन हमें ये नहीं बताता कि ये जो है ऑब्जेक्ट हमारा है वो किस डायरेक्शन में मूव कर रहा है, पॉजिटिव या नेगेटिव। इसमें क्या मतलब रहता है हमें कि उसने टोटल पाथ कितना कवर किया है। आगे बोल रहे हैं दस इट ऑलवेज पॉजिटिव, ये जो रहता है हमेशा ही पॉजिटिव रहता है, किसके विपरीत में, जो कि वेलोसिटी जो कि हमारी पॉजिटिव नेगेटिव दोनों हो सकती हैं। आगे बोला जा रहा है कि यदि जो है if the motion of an object is along an straight line and the same direction, मान के चलो कि कोई ऑब्जेक्ट हमारा क्या है जिसका motion हो रहा है सेम डायरेक्शन में है ना, और जो मैग्नीट्यूड उसका डिस्प्लेसमेंट का आया है वो इक्वल है किसके, टोटल पाथ लेंथ के, तो वहाँ पे जो हमारा क्या होगा, जो मैग्नीट्यूड हमें मिलेगा average velocity का वो किसके बराबर रहेगा, average speed के बराबर ही रहेगा। सिंपल चीज़ है यार, जैसे मैं आपसे बोलता हूँ कि आपका क्या है, एक पॉइंट यहाँ से इनिशियल से लेके कोई भी एक ऑब्जेक्ट है वो फाइनल पे पहुँचा और उसने जो है 20 मीटर की डिस्टेंस कवर कर ली। अब भैया 20 मीटर जब उसने कवर किया तो 20 मीटर हमारा क्या डिस्प्लेसमेंट भी है और डिस्टेंस भी है, और उसको जो टाइम लगा वो लगा 5 सेकंड करके। तो यहाँ पे जब उसको आप average speed निकालोगे तो वो कितनी आएगी, बीस बटे जो है पाँच, मतलब कि आपकी जो है पाँच चौके बीस, मतलब कि चार आपकी जो है मीटर प्रति सेकंड आ रही होगी। लेकिन जब आप स्पीड, स्पीड मतलब वेलोसिटी निकालोगे तो वो भी इतनी आएगी। क्यों? क्योंकि जो यहाँ पर डिस्टेंस उसने कवर किया वो इतना ही डिस्प्लेसमेंट कवर किया है। क्लियर होना चाहिए ये बात आपको। और इसी चीज़ को समझाने के लिए आपका एक एग्जाम्पल है 3.1, तो उसको ज़रा देखिए क्या बोल रहा है आपसे। तो इस एग्जाम्पल को देखिए, बहुत इंपॉर्टेंट और सबसे आसान एग्जाम्पल है। और क्या बोल रहा है देखो, ये हमसे बोल रहा है कार है जो कि मूव कर रहा है अलोंग स्ट्रेट लाइन। सिंपल सी बात है, कार है जो कि मूव कर रहा है किसके, अलोंग स्ट्रेट लाइन के, जो कि आपको बोल रहा है से ओ पी, मतलब कि वो ओ पी है, और ना फिगर 3.1 में आपको देखने को मिलेगा। अब जो है वो बोल रहे हैं कि it moves from O to P, वो जो है ओ से लेके कहाँ पी पे जाता है, कितने सेकंड लगते हैं उसको, 18 सेकंड लगते हैं भाई, यहाँ पे लिखा है। And return to P to की ओर, वो जो है पी से लेके फिर मतलब जब ओ से ले जा, ओ से जाता है कहाँ पे, पी पे, और फिर वो पी से क्यू पे लौटता है, और कितना उसको टाइम लगता है, वो लगता है 6 सेकंड। तो अब आगे बोल रहा है भैया हमें ये बताओ कि what are the average velocity and average speed of the car in going. बोल रहा है सिंपल हमें ये बताइए कि जब वो सिंपल हमारा सिर्फ गो कर रहा है, रिटर्न नहीं आ रहा है, क्या बोल रहा है उसने कि सिंपली जब वो जा रहा है तो उस केस में जो उसकी average speed है और average velocity है वो कितनी होगी, वो हमें ये बताइए। और दूसरे केस में बोल रहा है कि जब वो क्या होगा, है ना, जब वो जो है हमारा फ्रॉम ओ टू पी, मतलब जब ओ से पी की ओर जा रहा है उस केस में आपको बताना है। फिर दूसरे केस में आपसे बोल रहा है जब ओ से पी जाए और फिर जो वो क्या हो पी से फिर क्यू आ रहा है, तो उस केस में आपको बताना है कि वहाँ पे फिर उसकी average velocity और average speed क्या होगी। पहले जरा ग्राफ को देख लो, उसके बाद हम इसको जो है कंटिन्यू करेंगे। तो आपका साथ ग्राफ इधर पीछे ही था, तो यहाँ पे आपका ये ग्राफ देखिए, ये रहा आपका ग्राफ। तो बिल्कुल आपको मैंने पहले भी ग्राफ बताया है कई बार, वो यहाँ पे है, तो मैं इसको थोड़ा सा फिर से बता देता हूँ। देखिए हो क्या रहा है यहाँ पे कि हमारी जो कार थी उसने क्या किया, यहाँ से जीरो से अपना motion स्टार्ट किया और वो कहाँ पे पहुँचा है, यहाँ पे सीधा पहुँच गया वो कहाँ पे, पी पे, सही है। और पी पे जब वो पहुँचा तो उसको जो टोटल है उसने डिस्प्लेसमेंट किया है या जो अपना टोटल पाथ लेंथ किया वो इक्वल है, कितना, 360। और जो उसको टाइम लगा वो कितना लगा है आपको, इन्होंने कितना बोला देखिए यहाँ पे, तो इन्होंने हमसे एग्जाम्पल में बोला था, इन्होंने एग्जाम्पल में हमसे बोला है कि उसको जो टाइम लगा है कि वहाँ से ओ से लेके पी तक पहुँचने में लगा 18 सेकेंड। तो सिंपल चीज़ है कि यहाँ से जब वो 360 जो पहुंचा तो उसमें जो उसको टाइम लगा वो कितना लगा, 18 सेकंड। तो यहाँ से हम सिंपल जो बोलेंगे जो हमारा average velocity है वो कितनी हो गई है, 20 आपकी मीटर प्रति सेकंड हो गई है, सिंपल है। और यहाँ पे जो हमारा स्पीड है वो भी इतनी होगी, तो स्पीड के लिए मैं ऐसे लिख देता हूँ, तो जो स्पीड मेरी है वो भी इतनी है, तो वो 360 ओवर 18 सेकंड, तो वो हमारी है 20 मीटर प्रति सेकंड। तो इस केस में आपको देखने को मिल रहा है कि जो हमारी average velocity है और एवरेज जो स्पीड है वो सेम है। लेकिन जब वो क्या हुआ हमारा यहाँ पे P से लेके वो जब वो Q पे आ गया तो उस केस में क्या हो गया है, उसकी जो स्पीड है और वेलोसिटी डिफरेंट हो जाएगी। क्यों? क्योंकि इस केस में हम देखेंगे उसने डिस्प्लेसमेंट कितना किया है। तो आपको पता है कि यहाँ से जब वो O से लेके P पहुँचा और फिर P से Q पहुँचा तो उसमें डिस्प्लेसमेंट में क्या होगा, माइनस होगा। और स्पीड की जब बात करेंगे तो वहाँ पर तो हम टोटल पाथ लेंथ को लेते हैं, तो उस केस में क्या हो जाएगा कि यहाँ से लेके 360 तो जुड़ेगा ही जुड़ेगा, उसके अलावा इसका जो है 240 और हम जोड़ेंगे। क्यों? क्योंकि वो 240 नहीं जोड़ेंगे, यहाँ से इसका जो माइनस करके जोड़ेंगे, मतलब कितना यहाँ से आप देखोगे तो 360 आपका माइनस जो है 240 करेंगे और जो भी आपका आएगा यहाँ से 0 और 6 में 2 गए और यहाँ से 1, तो मतलब कि हम 120 जोड़ेंगे, मतलब कि हम 360 प्लस आपका 120 को जोड़ेंगे जो कि आएगा अपना कितना 480। तो हम 480 को करेंगे और 480 में फिर हम देखेंगे कि उसमें टाइम पीरियड उसको कितना क्या लगा था। तो वो अभी ज़रा मैं आपको एग्जांपल से बताता हूँ, जो कि आपके एग्जांपल में लिखा भी है सीधा सीधा, इतना कोई लॉजिकल नहीं है, सिंपल चीज़ है। देखो पहले मैं आपको एग्जांपल से बताता हूँ, आपको एग्जांपल में उन्होंने कैसे लिखा। सिंपल बोला average velocity होती है डिस्प्लेसमेंट ओवर टाइम इंटरवल। यहाँ से जिसको तो भैया average velocity में जो उसका, अम, उसकी जो डिस्प्लेसमेंट है वो है 360 मीटर और उसको जो टाइम इंटरवल लग रहा है, जो टाइम लग रहा है वो है 18, तो उसको करोगे तो आप पॉजिटिव में 20 मीटर पर सेकंड आपको मिलेगी। उसके अलावा average velocity भी पाथ लेंथ ओवर टाइम इंटरवल होता है तो उसको 360 लग रहा है, उसके अलावा जो उसको टाइम पीरियड लग रहा है वो 18 सेकंड है, तो उसके लिए जो आएगा वो 20 मीटर प्रति सेकंड आ जाएगा। क्लियर है। आगे बोल रहा है कि thus in this case the average velocity is equal to, average speed is equal to the magnitude of average velocity के। आगे बोला जा रहा है कि इन दिस केस बी वाले में क्या हो रहा है, जो average velocity है वो कैसे निकलेगी, तो वो निकलेगी डिस्प्लेसमेंट ओवर टाइम इंटरवल करके। अब चूंकि यहाँ से जो हमारा डिस्प्लेसमेंट उसका है वो 240 मीटर है, तो इस केस में क्या हो जाएगा, वो हम डिस्प्लेसमेंट ऐसे रख देंगे और इसको जो टाइम इंटरवल लग रहा है तो आपको पता चलेगा कि भैया देखो 18 सेकंड तो लगे उसको कहाँ से, ओ से लेके पी जाने में, 18 सेकंड उसको लगे ओ से पी जाने में, और 6 सेकंड उसको लगे भैया पी से इधर कहीं पे क्यू था उसको आने में। तो टोटल हम ये देखेंगे उसको टाइम कितना लगा, क्योंकि भाई यहाँ पे देखिए इस बात को समझो, जब हम इंटरवल की बात कर रहे हैं तो हम ये देख रहे हैं कि उसको जो है टाइम लग कितना रहा है, हम ये नहीं देखेंगे कि उसका जो है डिफरेंस कितना आ रहा है, क्योंकि टाइम जो है कभी भी ऐसा तो है नहीं है कि भाई वहाँ से भी कम हो गया होगा टाइम, तो हमेशा ही जोड़ेगा भाई आप जो है अठारह गए, फिर आप जो है बीस गए, तीस गए, जितना भी आप गए, लेकिन टाइम तो आपका काउंट हो रहा है इस केस में। इसलिए हमारा जो है अठारह प्लस का जो है सिक्स होगा, ना कि अठारह माइनस का सिक्स। कईयों को ये डाउट हो जाता है, वो ये सोचते हैं कि हम अठारह माइनस का सिक्स करेंगे, अठारह माइनस का सिक्स नहीं होगा, अठारह प्लस का सिक्स होगा। क्यों? क्योंकि अठारह सेकंड लगे उसको ओ से पी जाने में और छः सेकंड लगे उसको पी से क्यू आने में, इसलिए वहाँ पे अठारह प्लस का छः करेंगे, जिससे कि ये हमारा कितना हो जाएगा चौबीस, और चौबीस से चौबीस कट के हमें दस मीटर प्रति सेकंड मिल जाएगा खटाखट। समझ आया? लेकिन यहाँ से अब देखोगे तो average speed में करेंगे तो average speed में भाई वही होगा क्या कि जो पाथ लेंथ है वो उसकी अब मैं, मैंने निकाली थी वो थी चार सौ अस्सी मीटर बनेगी, और उसके अलावा जिसमें टाइम लगेगा इंटरवल वो हमारा चौबीस सेकंड होगा। तो जब इस केस को करोगे तो आपका लगभग आएगा कितना, बीस मीटर प्रति सेकंड। तो यहाँ से हमें ये क्लियर हो गया है। अब इस केस में हमें ये क्लियर हुआ तो यहाँ बोल रहा है कि in this case the average speed जो है वो not equal to the magnitude of the average velocity के, और this happen because, और ये इसलिए हुआ है क्योंकि जो motion है here involve change in direction, क्योंकि उसमें जो है motion में डायरेक्शन में चेंज आ गया था। So that the path length is greater than the magnitude of displacement. इसलिए याद रखिए कि जो हमारी पाथ लेंथ होती है वो ग्रेटर होती है किससे, डिस्प्लेसमेंट से। और this shows that the speed जो होती है इज इन जनरल, आपको याद रखना जो स्पीड होगी जनरल में हमेशा ही उसका जो मैग्नीट्यूड रहेगा वो ग्रेटर रहेगा किससे, वेलोसिटी से। और जो आपका in in the car in example जो है थ्री पॉइंट वन में यदि मूव करे वो ओ से लेके पी है ना, O to P and come back to जो है ओ इन द सेम जो है टाइम इंटरवल में जो average speed जो होगी उसकी ट्वेंटी मीटर प्रति सेकंड होगी, लेकिन average velocity उसकी जीरो हो जाएगी। क्यों? क्योंकि यदि देखो कार ऐसे करके ओ से गई पी, सही है, ओ से गई पी, और फिर पी से एकदम इस, इस ओ पे आ गई तो उसका जो डिस्प्लेसमेंट निकलेगा वो जीरो निकलेगा। तो इस केस में जिसकी average velocity आएगी वो जीरो आएगी। लेकिन अब डिस्प्लेस में, लेकिन स्पीड में क्या होगा कि इधर वो तीन सौ साठ गया और तीन सौ साठ और तीन सौ साठ हो जाएगा छः सौ, आपका कितना था वो तीन सौ साठ, ये आपका रहा, और तीन सौ साठ क्यों, और उसने तीन सौ साठ जब वो ओ से पी गया तब लगा, और तीन सौ साठ उसको कैसे लगा जब पी से ओ आया, तो जो उसका सम हो जाएगा और छः और छः आपको हो जाएंगे बारह, ये दो, और यहाँ से देखिए यहाँ से हो जाएगा, ये लिख नहीं पा रहे हम यहाँ पे, देखो ज़रा, तो यहाँ से ये तीन सौ साठ और ये तीन सौ साठ यहाँ से करके जुड़ेगा तो ये हमारा बारह और ये आपका सात सौ बीस आएगा, और सात सौ बीस और उसको टाइम कितना लगेगा, तो सिंपल चीज़ है भाई कि जब अठारह उसको जाने में लग रहा है तो अठारह आने में लगेगा, तो यहाँ से अठारह जो है कितना हो जाएगा आपका अठारह अठारह छत्तीस हो जाएगा, और इसको जब आप काटोगे तो कितना कटेगा ये आपका, तो ये टू टाइम में कट के इतना आपको मिल जाएगा कितना, बीस मीटर प्रति सेकंड। तो यहाँ पे थोड़ी मोटी बातें थी और ये आपको क्लियर हो गई होंगी। अब अब आएंगे जो हम लेने वाले हैं वो है आपका क्या, इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी एंड स्पीड। अब ये इंस्टेंटेनियस का मतलब क्या होता है ये आपको जो है अगले लेक्चर में समझ आएगा। तो इस लेक्चर में हम इतना ही रखते हैं। यदि आपने पूरा और लास्ट तक देख लिया तो प्लीज़ जो है लाइक करके जाइएगा। लाइक का जो टारगेट है वो है वन फिफ्टी लाइक का। तो इस लेक्चर में हम इतना ही रखते हैं। आपने यदि पूरा देख लिया है, थैंक यू वेरी मच।